दोस्ती का महत्व। एक जंगल में एक गधा रहता था जो अकेला था। उसे किसी से दोस्ती नहीं थी, जिसके कारण उसकी जिंदगी उदास गुजरती थी। उसके पास एक बहुत अच्छा दोस्त बनने का इच्छुक कोई भी नहीं था। एक दिन उसे एक शेर मिला। शेर उससे बात करना शुरू कर दिया। गधा खुश हो गया क्योंकि उसे लगा कि शेर उसके अच्छे दोस्त बन जाएगा। वह शेर के साथ बात करने लगा और उन्होंने दोस्ती की शुरुआत की। शेर ने गधे को बताया कि वह उससे बहुत अच्छा दोस्त है और उसे कभी धोखा नहीं देगा। वह दोनों मिलकर बहुत मस्ती करते थे। गधा खुश था क्योंकि उसे एक सच्चा दोस्त मिल गया था। एक दिन शेर गधे को भेज देने का फैसला कर दिया। गधा निराश हो गया था। वह सोचता था कि शेर उससे धोखा दे रहा है। गधे ने सोचा कि वह अपने दोस्त शेर को कैसे छोड़ सकता है। उसने शेर को एक प्रश्न पूछा, आप मुझे भेज रहे हैं, क्या यह आपका या किसी और का फैसला है? शेर ने गधे को समझाया कि उसे अपनी राजधानी में भेजा जाना है, जहां उसे बहुत अच्छी देखभाल मिलेगी और उसकी सेवा की जाएगी। शेर ने गधे से कहा कि वह बिना किसी चिंता के उसके साथ चले जाने के लिए तैयार हो जाए। गधे ने सोचा कि वह शेर को समझ सकता है और उसके वचन पर विश्वास कर सकता है। उसने शेर को अपनी सहमति दी और उसके साथ चलने के लिए तैयार हो गया। शेर ने गधे को राजधानी में ले जाया और उसे बहुत अच्छी देखभाल मिली। गधा बहुत खुश था क्योंकि उसे एक सच्चा दोस्त मिल गया था जो उसके लिए सोचता था। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि दोस्ती बहुत महत्वपूर्ण होती है और हमें हमेशा अपने दोस्तों पर विश्वास करना चाहिए। दोस्ती को तोड़ने के बजाय हमें उन्हें समझाना चाहिए और उनकी सहायता करनी चाहिए।